Hello good morning everyone. दोस्तों, जैसे कि आपको पता होगा, jail prahari की जो वैकेंसी है वो आ चुकी है और जो टोटल पद हैं वो हैं दो सौ बयासी। तो हम आपको बता दें कि जैसे आप तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए सबसे पहले आपको प्रीवियस सिलेबस पता होना चाहिए, प्रीवियस पेपर के बारे में जानकारी होनी चाहिए, किस टाइप के पेपर आए थे और अब आने की क्या उम्मीद है, उसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। प्रीवियस पेपर से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आगे हमें किस टाइप की तैयारी करनी है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। हम आपको डेली एक एक पेपर देंगे, आपको डेली देखना है और डेली इन पेपरों को रिवाइज़ करना है, जिससे कि आपको कंफर्म हो जाए और आपको तैयारी करने में आसानी हो जाए। तो चलते हैं, शुरुआत करते हैं। सबसे पहले सबसे पहला जो टॉपिक है वो है General Knowledge का। और ये जो एग्ज़ाम है ये हुआ था उनतीस सितंबर 2018 को और सुबह नौ बजे की शिफ्ट में हुआ था, पहली शिफ्ट थी जो उसमें हुआ था। तो चलते हैं, शुरुआत करते हैं। सबसे पहले General Knowledge के क्वेश्चन है और बीस बीस क्वेश्चन में पाँच पार्ट में डिवाइड है और इसका सिलेबस आपने देख ही लिया होगा। अगर आपको नहीं है पता जानकारी तो आप पिछली वीडियो में जाके देख सकते हैं, उसमें हमने jail prahari की वैकेंसी के बारे में फुल डिटेल में आपको बताया है। तो चलते हैं, शुरुआत करते हैं। सबसे पहले General Knowledge का। मध्य प्रदेश शासन द्वारा वर्ष खालिस्तान में आपदा प्रबंधन संस्थान की स्थापना की गई थी। तो ये कब की गई थी? ये की गई थी उन्नीस सौ सतासी में। इसका आंसर है उन्नीस सौ सतासी में मध्य प्रदेश शासन द्वारा आपदा प्रबंधन संस्थान यानी डीएमआई की स्थापना की गई थी। और इंग्लिश में आप पढ़ते जाइए, ऊपर दिया है the disaster management institute यानी DMI was set up in the year nineteen eighty seven by the government of Madhya Pradesh. Next question is, Madhya Pradesh के उस शहर का नाम बताइए जहां प्रत्येक वर्ष ध्रुपद समारोह का आयोजन किया जाता है। तो ये कहाँ किया जाता है? ये किया जाता है भोपाल में। मध्य प्रदेश के भोपाल में प्रत्येक वर्ष ध्रुपद समारोह का आयोजन किया जाता है। और भोपाल के बारे में आपको बता दें, भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। रानी विक्टोरिया की स्वर्णिम जयंती मनाने हेतु निर्मित किए गए यूनेस्को के विश्व विरासत स्थल का नाम बताइए। तो इसका सही आंसर है छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस। रानी विक्टोरिया की स्वर्णिम जयंती मनाने हेतु निर्मित किए गए यूनेस्को के विश्व विरासत का स्थल का नाम था Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus. Next question, आधिकारिक शुभंकर प्राप्त करने वाले भारत के प्रथम वन्यजीव रिजर्व का नाम बताइए। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आने वाले क्वेश्चन में या आने वाले एग्जाम में भी इम्पोर्टेंट है। तो इसका सही आंसर है Kanha tiger reserve. Kanha tiger reserve आधिकारिक शुभारंभ प्राप्त करने वाले भारत के पहले वन्यजीव रिजर्व का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मजदूरों और गरीब परिवारों के लिए बिजली सब्सिडी देने हेतु मध्य प्रदेश शासन द्वारा 2018 में शुरू की गई परियोजना का नाम क्या है? तो यह संबल योजना, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत से एग्जाम में आ चुकी है। मजदूरों और गरीब परिवारों के लिए बिजली सब्सिडी देने हेतु मध्य प्रदेश शासन द्वारा 2018 में शुरू की योजना का नाम संबल योजना है। अगला क्वेश्चन है छठवें नंबर का, 1931 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में मौलिक अधिकारों और राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रम के प्रस्तावों को अपनाया गया था? तो ये कब अपना, क्या कहाँ अपनाया गया था? ये अपनाया गया था कराची का जो अधिवेशन हुआ था 1931 में, उसमें अपनाया गया था। 1931 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन में मौलिक अधिकारों और राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रमों के प्रस्ताव को अपनाया गया था। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा 2018 में राष्ट्रीय कालिदास सम्मान किसे सम्मानित किया गया था? तो ये किसे किया गया है? 2018 को जो किया गया है वो किया है अंजोली इला मेनन को। किसे? अंजोली इला मेनन को। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा 2018 में राष्ट्रीय कालिदास सम्मान अंजोली इला मेनन को सम्मानित किया गया है इनको। अगला क्वेश्चन, दिल्ली में स्थित कमल मंदिर यानी लोटस टेम्पल किस धर्म के अनुयायियों का पवित्र स्थल है? तो ये किस धर्म के अनुयायियों का है? तो ये बहाई, बहाई। दिल्ली में स्थित कमल मंदिर यानी लोटस टेम्पल बहाई धर्म के अनुयायियों का पवित्र स्थल है। अगला क्वेश्चन है, 2017 में मध्य प्रदेश के किस हिस्से में दुनिया का सबसे पुराना शैवाल जीवाश्म खोजा गया? तो एक किस हिस्से में खोजा गया? मध्य प्रदेश के चित्रकूट में। मध्य प्रदेश के चित्रकूट हिस्से में दुनिया का सबसे पुराना शैवाल जीवाश्म जीवाश्म खोजा गया। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश राज्य में राज्य आनंद संस्थान के सामान्य निकाय के अध्यक्ष कौन है? तो ये कौन है? ये राज्य के मुख्यमंत्री। मध्य प्रदेश राज्य के राज्य में राज्य आनंद संस्थान के सामान्य निकाय के अध्यक्ष कौन है? राज्य के मुख्यमंत्री। अगला क्वेश्चन है, दीप से दीप जले की रचयिता कौन है? तो ये है माखनलाल चतुर्वेदी। दीप से दीप जले के रचयिता कौन है? माखनलाल चतुर्वेदी। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। भारत सरकार और आरबीआई के बीच मौद्रिक नीति ढांचे पर समझौते का निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा एक लक्ष्य है? तो ये कौन सा है? यह मुद्रास्फीति। तो हम आपको बता दें, इकोनॉमिक भी आप पढ़ना, इकोनॉमिक्स से बहुत क्वेश्चन आते हैं। भारत सरकार और आरबीआई के बीच मौद्रिक नीति ढांचे पर समझौते का निम्नलिखित विकल्पों में से मुद्रास्फीति एक लक्ष्य है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे भारत के मेट्रो मैन के रूप में जाना जाता है? तो ये किसे जाना जाता है? ये जाना जाता है श्री ई श्रीधरन को। श्री ई श्रीधरन को भारत के मेट्रो मैन के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, बैरन द्वीप भारत में एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? तो ये कहाँ है? ये है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में भारत में एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी स्थित है। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस शहर में चार मीनार स्थित है? तो ये कहाँ है? ये है हैदराबाद में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऐसे भी नोट कर लेना। भारत के किस शहर में हैदराबाद में चार मीनार स्थित है? अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस संस्थान ने मध्य प्रदेश में भारत के प्रथम एकीकृत नियंत्रण और कमान केंद्र का शुभारंभ किया है? तो एक किस संस्थान ने किया है? एक किया है Bhopal smart city development corporation limited. Bhopal smart city development corporation limited ने मध्य प्रदेश में भारत के प्रथम एकीकृत नियंत्रण और कमान केंद्र का शुभारंभ किया है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। बाण सागर बांध परियोजना में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य संयुक्त उद्यम नहीं है? तो ये कौन सा राज्य नहीं है? ये छत्तीसगढ़ राज्य नहीं है। छत्तीसगढ़ राज्य संयुक्त उद्यम नहीं है। अगला क्वेश्चन, पश्चिम बंगाल में हावड़ा ब्रिज किस नदी पर बनाया गया है? तो ये किस नदी पर बनाया गया है? ये बनाया गया है हुगली नदी पर। और कोलकाता किस नदी के तट पर है? तो ये कोलकाता हुगली नदी के तट पर है। पश्चिम बंगाल में हावड़ा ब्रिज हुगली नदी पर बनाया गया है। अगला क्वेश्चन, स्मार्ट सिटी वन यानी ए सी एम, क्या ए सी एम को खालिस्तान में शुरू किया गया था? ये कब किया गया था? ये किया गया था 2015 में। स्मार्ट सिटी मिशन को वर्ष 2015 में शुरू किया गया था। अगला क्वेश्चन और General Knowledge का लास्ट क्वेश्चन है, किस मिशन का उद्देश्य चरणबद्ध तरीके से शहरी बेघर लोगों को आवश्यक सेवाओं युक्त आश्रय प्रदान करना है? तो किस मिशन का उद्देश्य है? ये है राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन। कौन सा? राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन यानी N U L M. N U L M का मिशन का उद्देश्य है कि चरणबद्ध तरीके से शहरी बेघर लोगों को आवश्यक सेवाओं युक्त आश्रय प्रदान करना है। तो दोस्तों ये तो रहे General Knowledge के क्वेश्चन। अब हिंदी की, हिंदी के टॉपिक पे आते हैं तो हिंदी से भी बीस क्वेश्चन आते हैं तो उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, नी यानी नि उपसर्ग से बना शब्द निम्न से कौन सा है? तो ये कौन सा है? निकाय। ये आपको दिख ही रहा है, उपसर्ग यानी आगे का वर्ड। इसे भी ऐसे भी याद कर सकते हैं। और आपको पता ही होगा अगर आपने हिंदी अच्छे से पढ़ी हो, अगर ना पढ़ी हो तो लूसेंट की बुक ले लेना, अब ज़रूर पढ़ना, क्योंकि अगर आप नौकरी चाहिए तो अब तो पढ़ना पड़ेगा। अब कोई नहीं बोलेगा आपसे कि आप पढ़ाई करें। गया वो टेंथ ट्वेल्थ का टाइम, अब आपकी खुद की ज़िंदगी का सवाल है, तो आपको खुद डिसाइड करना है कि आपको करना क्या है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अंगूर खट्टे होना मुहावरे का अर्थ निम्नलिखित में से कौन सा है? अंगूर खट्टे होना मतलब इसमें है कोई वस्तु ना मिलने पर उसका दोष निकालना। जैसे आपको कोई वस्तु नहीं मिलती तो आप क्या बोलते हैं? अंगूर खट्टे हैं। तो आपको मिल तो नहीं रहे, लेकिन आप उसमें एक प्रकार का बुंदेलखंड में ऐप बोलते हैं, तो ऐप निकाल रहे हो कि आपको मिल तो नहीं रहे, लेकिन आप खट्टे होने का बता रहे हो कि आपको पसंद नहीं है तो किसी को भी कोई ना खाए, अगर आपको नहीं तो कोई और ना खाए। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। यथावत का शुद्ध रूप निम्न में से कौन है? तो यथावत का जो शुद्ध रूप है वो है यथावत। इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है यथावत, इसकी जो मात्रा है ना ये आपको दिख रही होगी, यहाँ भी है, तो ये इंपॉर्टेंट है, इसकी वजह से इसका यथावत का इन्होंने देखा है, ठीक है। और हम आपको बता दें कि सॉरी ये भी नहीं है, या तो यथावत है, इसका रियल आंसर तो ये यथावत। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचवटी में निम्न में से कौन सा समास है? तो कौन सा समास है पंचवटी में? पंचवटी में द्विगु समास। कौन सा? द्विगु समास। नेक्स्ट क्वेश्चन, अ उपसर्ग से बना शब्द निम्न में से कौन सा है? तो ये कौन सा है? आवरण। अ उपसर्ग से बना शब्द आवरण है। अगला क्वेश्चन, कमान निम्न में से कौन सा सही विलोम शब्द है? कमान का जो विलोम शब्द होता है वो है तीर। आपको पता ही होगा, आपने बहुत चलाए होंगे बचपन में तीर। नेक्स्ट क्वेश्चन, त्रिफला निम्न में से कौन सा समास है? तो त्रिफला है जो वो है द्विगु समास। कौन सा? द्विगु समास। द्विगु समास त्रिफला समास है। अगला क्वेश्चन, भक्ति रस का स्थायी भाव क्या है? तो भक्ति रस का स्थायी भाव है ईश्वर विषयक रति। तो दोस्तों हम आपको बचा, बता दें, आप लोग सोच रहे हो कि हम हिंदी डायरेक्ट क्यों बता रहे हैं, तो इतना टाइम नहीं है आपके पास कि या हमारे पास कि हम आपको बताएं इतना डिटेल में, क्योंकि ये आपको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। इसलिए हमने आपको लूसेंट का सजेशन दिया, क्योंकि लूसेंट बेस्ट बुक है वैसे, और भी आप अगर आपको लगती है तो मार्केट में देख लेना, बाकी लूसेंट में पर्याप्त है, आप वहाँ से तैयारी कर सकते हैं हिंदी के लिए। और अभी मौका है, अभी नौकरी ले लीजिए। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर।
संकल्प के लिए सही संधि विच्छेद को चुनिए। तो संकल्प लिए सही संधि विच्छेद है सम प्लस कल्प यानी संकल्प। ठीक है, अगला क्वेश्चन, किंकर के लिए सही संधि विच्छेद को चुनिए। तो किंकर को सही संधि विच्छेद होगा जो किम धन कर यानी किंकर। अगला क्वेश्चन, इसमें जो का में जो बिंदी लगी इसमें माँ छिपा है, लेकिन हम इसको पढ़ेंगे क्या, किंकर। अगला क्वेश्चन है, लक्षण का शुद्ध रूप निम्न में से कौन सा है? तो ये तो आपको वैसे भी आना चाहिए, लक्षण देखो अलग ही है। तो आप लोग खुद सोचिए, हिंदी कितनी सरल आती है लेकिन फिर भी स्टूडेंट गलत करते हैं। तो आपको ऐसी गलती नहीं करना, आपको तैयारी प्रैक्टिस पहले से कर लेना है। लक्षण ये सही होगा, आपको वैसे भी दिख रहा है, इसकी ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन है, जो बाद में अधिकारी बने के लिए एक शब्द निम्न में से कौन सा है? तो वो है उत्तराधिकारी। जो बाद में अधिकारी बने तो उसे बोलते हैं उत्तराधिकारी। उत्तराधिकारी कौन सा सही है तो आपको पता है कौन सा, थर्ड नंबर का। अगला क्वेश्चन, जिसने ऋण उतार दिया हो के लिए एक शब्द निम्न में से कौन सा है? तो वो है उऋण। कौन सा? उऋण। जिसने ऋण उतार दिया हो उसके लिए एक शब्द है उऋण। अगला क्वेश्चन, कामदेव के लिए सही पर्यायवाची वाले शब्दों की पंक्ति को चुनें। तो कामदेव के लिए जो सही पर्यायवाची ले बोलेंगे अनंग, मदन और मनोज। अगला क्वेश्चन, भोहिनी त्रास्ती मुख नटती आंखनी सौ लपटाती ऐची छुड़ावती इची कर आगे अवती जाति में निम्न में से कौन सा रस है? तो इसमें जो रस है श्रृंगार रस। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर ने क्या पढ़ दिया, तो दोस्तों हम आपको बता दें कि आपको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा तभी आपको समझ आएगा। अगर आप लोग चाहते हैं कि हम हिंदी पढ़ाएं तो हिंदी हमारी अच्छी है, तो हम अगर आप लोग कमेंट में बोलेंगे तो हम ज़रूर पढ़ा देंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। घर के लिए सही पर्यायवाची वाले शब्दों की पंक्ति को चुनें। तो घर के लिए सही पर्यायवाची शब्दों के लिए चुने तो सदन, निकेतन और गृह। अगला क्वेश्चन है, अंत प्रत्यय से बना शब्द निम्न में से कौन सा है? तो कौन सा है? अंत से प्रत्यय से बना, तो वो है रटंत। क्या? रटंत। अगला क्वेश्चन है, करुण का निम्न में से कौन सा सही विलोम शब्द है? करुण का है निष्ठुर। क्या? करुण का है निष्ठुर। अगला क्वेश्चन है, इस करुणा कलित हृदय में, इसमें कौन सा अलंकार है? तो इसमें अनुप्रास अलंकार। क्यों विफल रागनी बजती, इस जो दोहा है इसमें जो है अनुप्रास अलंकार है। इस करुणा कलित हृदय में क्यों विफल रागनी बजती। अगला क्वेश्चन है, दखी दोपहरी घाम की छाव चाहती छाय मैं निम्न में से कौन सा अलंकार है? तो ये में अनुप्रास अलंकार इसमें भी है। अगला क्वेश्चन है, और लास्ट क्वेश्चन था बीस में। अब बात आती है जनरल इंग्लिश की, तो जनरल इंग्लिश से बीस क्वेश्चन आते हैं। तो हम आपको बता दें अगर जनरल इंग्लिश अच्छी करनी है तो अभी स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि जनरल इंग्लिश में ही सिलेक्शन है। जिस पे इंग्लिश बनेगी, हिंदी मीडियम वाले बच्चों से बोल दें तो उनके लिए सबसे बड़ा जो बोलते हैं ना, सबसे बड़ा टारगेट इंग्लिश होना चाहिए jail prahari में, क्योंकि आप मैथ कर लेंगे, हिंदी कर लेंगे, इंग्लिश कर लेंगे, General Knowledge कर लेंगे, लेकिन आप सॉरी इंग्लिश तो नहीं कर पाएंगे, हमने बोल दिया इंग्लिश कर पाएंगे, लेकिन आप मेहनत करना तो कर लोगे, कोई बड़ी बात नहीं है। तो इसलिए आपसे बोलते हैं मेहनत करो, इंग्लिश भी जल्दी कर लीजिए। तो इंग्लिश के भी लिए हम पढ़ देते हैं, लेकिन इसमें डिटेल में नहीं बताएंगे हम आपको। I enjoy reading Khalistan comics in Khalistan Times of India Khalistan English daily newspaper that was first publish in 1838। तो इसका जो सही आंसर है वो है दी, मतलब दी दी एन। तो सबसे पहले बारे में लगेगा I am enjoy reading the comics in the Times of India and English. आपने पढ़ा होगा ना ए एन द, उसका उपयोग हो रहा है ना ए ई आई ओ यू, तो इसको आप समझ लेना। An English daily newspaper that we first published in 1838। अगला question, choose the correct form of modal auxiliary verb for the given sentence. Answer is should. तो all of us should plan to go for a holiday when we get a long weekend off. अगला question, choose the option that correctly sequence the following sentence. इसमें जो जमेंगे वो लाइन से, यानी क्रम से जमेंगे, तो वो कौन सी लाइन सही होगी, तो इनको आप पढ़ना और फिर इनको जमाना। तो इसका जो सही आंसर है दो एक तीन चार, यानी सेकंड नंबर आएगा, फिर फर्स्ट आएगा, फिर थर्ड आएगा, फिर फोर्थ आएगा। They are found mostly near south Iceland के ईस्ट कोस्ट। अगला क्वेश्चन है, choose the correct punctuated sentence. इसमें जो करेक्ट है वो करेक्ट कौन सा है, तो करेक्ट है इसमें India celebrated its independent on 15 August every year, यानी प्रत्येक साल 15 अगस्त को मनाया जाता है इंडिपेंडेंस डे। अगला question, choose the option the best explains the highlighted expression. Answer is assistance. क्या है answer? Assistance. The new rules in the country give business a leg up to face competition from other countries. Next question is, choose the appropriate conjunction for the given sentence. इसमें कौन सा कंजंक्शन होगा, तो इसमें कंजंक्शन होगा वो होगा thought. Thought he was the best candidate, he did not win the elections. अगला question, Choose the word that is opposite in meaning to the highlighted word given below. I always postpone the evil day when I have to visit the dentist. Answer is hasten. इसका राइट आंसर है हेस्टन। अगला question, choose the appropriate for the given sentence. Answer is off from. Each year thousand of people suffer from life threatening disease. अगला question, spot the error in the given sentence and choose the option that rectifies it. One my best friend is a witch. Answer is one of my best friend is a witch. इसमें जो करेक्ट ढूंढना है वो आपको ढूंढना है। अगला question, choose the appropriate option that change the given sentence into passive voice. When will you return the book? Answer is when will the book he return. Next question, choose the appropriate option that rewrites, rewrites, uh, the given sentence in active voice. Answer is someone has picked my pocket. अगला क्वेश्चन है, choose the appropriate form of the tense for the given sentence. Answer is reached had left. क्या है? Reached had left. By the time they reached the station the train left had left. Next question is to choose the appropriate form the these for the given sentence. These grapes Khalistan. इसका सही आंसर है taste sour. These grapes taste sour. Next question is 14, choose the appropriate prepositional phrase to complete the given sentence. इसमें जो फ्रेज आए वो देखना है आपको। तो इसमें with regard to your request we regret to inform you that is not possible. इसका सही आंसर है विथ रिगार्ड टू। अगला क्वेश्चन है, choose the most suitable determine for the given sentence. इसमें जो सही है वो देखना है। When John return from school Khalistan did he now that there was going to be a birthday party at home. Answer is little. Next question is choose the option with the appropriate prefix to complete the given sentence. Uh, the cricket player. Answer is miss. इसमें जो बोलेंगे mistimed hitting the ball, it flew over his head and reached the boundary ropes. Next question is 17.
Choose the option the best transforms the given sentence into one using an adverb. Answer is the lighted went out before the end of the meeting. इसका सही आंसर है चौथे नंबर का है। अगला क्वेश्चन है, choose the correct form the form of verb that is in agreement with the subject. Answer is perform are. Perform are. इसमें बोलेंगे every year in our school the children who perform well in the final exams are awarded prizes during the annual day. अगला question, choose the correct form of the verb from the following option in the given sentence. My mother, answer is retired from service 3 years ago. तो इसमें जो भी सेट होगा इसमें होगा रिटायर्ड। अगला क्वेश्चन और last question, choose appropriate articles for the given sentence. Answer is the a. The environment of the earth, earth के आगे क्या लगेगा? The is a great blessing for mankind. तो हम आपको बता दें, इंग्लिश आपको टफ लग रही होगी तो टफ नहीं है, बहुत सरल है, बहुत ईजी है। आपको लग रही है आप पढ़ेंगे तो आपको बहुत सरल लगेगी, इसलिए बोलते हैं अभी से मेहनत स्टार्ट कर दीजिए करना। अगला क्वेश्चन, अब बैलगाड़ी सॉरी एक बैलगाड़ी 16 किलोमीटर प्रति घंटे की एक समान चाल से आगे बढ़ रही है। 356 किलोमीटर यात्रा करने के लिए आवश्यक समय ज्ञात करें। तो इसका आंसर है 22 घंटे 15 मिनट। और इसको कैसे सॉल्व करना है, क्या करना है, तो हम आपको क्वेश्चन इसलिए बता रहे हैं क्योंकि आपको लेवल पता होना चाहिए कि लेवल क्या आता है मैथ का। आप डरे ना, ऐसे क्वेश्चन आते हैं, आप पढ़ते जाइए और सॉल्व करते जाइए। अगला क्वेश्चन, बाई अक्ष से बिंदु इनबॉक्स माइनस सिक्स माइनस वन की दूरी है, तो आंसर है 6। अगला क्वेश्चन, यदि एक कैंडी बार का वजन 40 ग्राम है तो 4 किलो के थैले में कितनी कैंडी बार होंगी? तो आंसर है 100 कैंडी। अगला क्वेश्चन, यदि एक बेल प्रति घंटे 5 किलोमीटर की चाल तैरती है तो वह 3 घंटे से कितनी दूरी तय करती है? तो ये कितनी कहती है? 15 किलोमीटर। तो ये तो आपको पता ही होना चाहिए कितना सरल है। 5 घंटे की चाल से चल रही है, 5 किलोमीटर प्रति घंटे की, तो 3 घंटे में 100 श्योर है कि 3 घंटे में 15 किलोमीटर चलेगी। देखो तो कितने सरल क्वेश्चन है और आप लोगों को लगता है टफ है jail prahari. अरे कुछ नहीं, आप लोग मेहनत करेंगे हो जाएगा सिलेक्शन। प्रीति अपनी यात्रा का 40% पैदल और शेष बस द्वारा तय करती है। यदि उससे 80 किलोमीटर की दूरी तय करनी हो तो उसके द्वारा बस से की गई यात्रा की दूरी ज्ञात करें। तो आंसर है 48 किलोमीटर प्रति घंटे। तो इसको आप समझ लेना और कर लेना।
अगला क्वेश्चन है, यदि एक कक्षा में पचास छात्रों का प्रतिनिधित्व करने के लिए एक सेब का प्रयोग किया जाता है तो दो सौ पच्चीस छात्रों का प्रतिनिधित्व करने के लिए कितने सेबों की आवश्यकता होगी? तो कितने सेबों की होगी? चार दशमलव पाँच। इसका जो भी आंसर है आप बता देना। अगला क्वेश्चन, एक पैकेट में चौदह पात्र हैं, एक पात्र में आठ कैप्सूल हैं, यदि यदि कुल तेईस हज़ार पाँच सौ बीस कैप्सूल हैं तो पात्र में कैप्सूल पैक करने के लिए कितने पैकेटों की आवश्यकता होगी? तो कितने पैकेटों की होगी? तो दो सौ दस पैकेटों की होगी। अगला क्वेश्चन, उनहत्तर हज़ार आठ सौ तिरपन के घन इकाई का अंक क्या होगा? तो ये बहुत सिंपल है, घन इकाई का अंक कितना होगा? सात। आप देखना जब आपको पता चले कितना सिंपल है, क्योंकि आपने पढ़ाई नहीं की होगी तो आपको लग रहा होगा टफ है। ये बहुत सिंपल है घन का। तो अगला क्वेश्चन, चार सही समीकरण का चयन कीजिए। तो इसमें जो चर, सॉरी चार नहीं, इसमें चर है, तो इसमें चर जो है ए है, A plus B equal to zero. तो थ्री प्लस टू देखो तो कितना सरल है यार, A plus two A plus B equal zero, देखो कितना सरल है, आप लोग बोलते हैं टफ है। अगला क्वेश्चन, के के मान, के के किस मान के लिए रैखिक समीकरण प्रणाली two x plus three y equal to two k एवं five k plus k y equal minus two के अद्वितीय हल है। तो ये कौन सा है? के बराबर नहीं है पंद्रह बटे दो के। क्या है? के बराबर नहीं है पंद्रह बटे दो के। अगला क्वेश्चन, यदि m माइनस फोर और दो के बीच एक मध्य बिंदु है तो m के लिए पूर्णांक लिखें, तो क्या है? माइनस वन। अगला क्वेश्चन, तेईस दशमलव चार का वर्गमूल ज्ञात करें तो फोर पॉइंट एट, अड़तालीस का जो होता है वो होता है तेईस सौ चार। और डेसिमल के बारे में आपको बता दें, जैसे अड़ता फोर पॉइंट एट है तो जैसे four point eight into four point eight तो आ जाएगा ना, दो के बाद ही आएगा ना। अगला क्वेश्चन है, पूर्णांक की निम्नलिखित जोड़ियों में से किसका अंतर माइनस पाँच है? तो किसका है माइनस पाँच? ग्यारह छः का है। आंसर is छः ग्यारह। अगला क्वेश्चन है, एक समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल 104 सेंटीमीटर स्क्वायर है और आधार के तदनुसार ऊंचाई 8 सेंटीमीटर है, इसकी परिधि ज्ञात करें एवं अन्य आधार पर 9 सेंटीमीटर है। तो इसका सही आंसर है चवालीस सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन six x x y square में माइनस इलेवन में एक्स का गुणांक है? तो कौन है? Six Y square. अगला क्वेश्चन है, एक ड्रम दो बटे तीन भरा हुआ है, यदि इस ड्रम को भरने के लिए अधिक पचास लीटर की आवश्यकता है तब इस ड्रम की क्षमता निर्धारित करें। तो इस सिंपल आप निकाल लेना, डेढ़ सौ लीटर होगा। अगला क्वेश्चन है, Minus three by two into three by seven plus कोष्टक बंद कोष्टक खोलो या खोला है five by two into three by seven का हल ज्ञात करें तो इसका सही आंसर है थ्री बाई सेवन। इसको भी आप सॉल्व करना, मैथ के जितने क्वेश्चन वो आपको ही सॉल्व करने, क्योंकि हम सॉल्व करेंगे तो आपको अगले क्वेश्चन बताने में हमें प्रॉब्लम हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है ए बी तथा सी तीन संख्याएं, ए का वन बाई थ्री बी है, सी बराबर पचहत्तर है जो कि ए से तीस अधिक है, बी ज्ञात करें तो बी क्या है पंद्रह है। अगला क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, कोई टफ नहीं है। विस्तार कीजिए तो इसका विस्तार होगा नौ एक्स, इसका जो आप ए प्लस बी का यानी ए माइनस बी का होल खोलेंगे ना तो ये आएगा सामने, इस टाइप में आएगा, तो ये आपको यह होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है A into A into A into B into B into B को इस रूप में अभिव्यक्त कर सकते हैं, तो इसको कर सकते हैं ए बी का क्यूब, क्या ए बी का घन यानी कि। तो दोस्तों ये तो रहे थे अपने मैथ के क्वेश्चन। अब बात आती है जनरल साइंस की, तो इनके बारे में जान लेते हैं। जनरल साइंस बहुत इंपॉर्टेंट है। जब हम एक पानी से भरी बाल्टी को उठाते हैं तो वस्तु का पर कार्यरत बल होता है, तो कौन सा होता है वस्तु पर कार्यरत बल? वो होता है पेशीय बल। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से बीमारी एक अप्रत्यक्ष रोग है, वेक्टर बॉर्न डिसीज है, तो कौन सी है? ये है मलेरिया। मलेरिया जो रोग है ना वो एक मलेरिया जो रोग है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किन संरचनाओं के पास अगली पीढ़ी के लिए जानकारी है? तो किन संरचनाओं के पास है? डीएनए के पास अगली पीढ़ियों की जानकारी है। अगला क्वेश्चन है, मजबूत और गैर लचीला संयोजक ऊतक है, तो कौन सा है? हड्डी यानी बोन। कौन सा? बोन। एक खेत खेती योग्य क्षेत्र में आवांछित पौधा है, यह पोषक तत्व आश्रय और सूरज की रोशनी के लिए मुख्य फसल के साथ प्रतिस्पर्धा करता है, तो कौन करता है? ये करता है खरपतवार एक खेती योग्य और आवांछित पौधा है, यह पोषक तत्व आश्रय और सूरज की रोशनी के लिए मुख्य फसल के साथ प्रतिस्पर्धा करता है। अगला क्वेश्चन है, हीलियम के 16 ग्राम में परमाणुओं की संख्या की गणना करें तो एच का परमाणु द्रव्यमान फोर पॉइंट ई म्यू, तो इसका सही आंसर है चौबीस दशमलव जीरो नौ इंटू दस के ऊपर तेईस की घात। अगला क्वेश्चन है, एक परमाणु के नाभिक की खोज इनके द्वारा की गई थी, ये किसके द्वारा की गई थी? ये गई थी रदरफोर्ड का स्वर्ण पन्नी प्रयोग, इनके द्वारा एक खोजी गई थी। अगला क्वेश्चन, जंग का रासायनिक सूत्र क्या है? तो आपको पता ही होना चाहिए, F E three O three यानी F E two O three. अगला क्वेश्चन है, एक माचिस की डिबिया की लंबाई मीटर के पैमाने पर रखी रखकर मापी जाती है, यदि एक सिरा पच्चीस दशमलव सात सेंटीमीटर और दूसरा उनतीस दशमलव दो सेंटीमीटर पर, तो माचिस की डिबिया की वास्तविक लंबाई होगी तो कितनी होगी? तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर से सॉरी तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर ही होगी। अगला क्वेश्चन, खोखली ईंटों से बनी बाहरी दीवार वाले घर, तो इसका सही आंसर क्या है? तो इस, इसका सही आंसर है हवा को फंसाते हो गर्मियों में कमरों को ठंडा करते हैं। जो खोखली ईंटों से बनी बाहरी दीवारें होती हैं वो हवा में तो फंसाते हैं यानी और गर्मियों में कमरों को ठंडा करते हैं। अगला क्वेश्चन, यदि एक वस्तु समतल दर्पण के सामने 10 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी जाती है तो निर्मित प्रतिबिंब होगा, तो कितना होगा? दर्पण के पीछे 10 सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन है, खमीर का उपयोग अल्कोहल और वाइन के व्यावसायिक उत्पादन के लिए किया जाता है। सूक्ष्म जीवों की किस श्रेणी से है संबंध रखता है? तो किस श्रेणी से रखता है? फंजी, यानी फंजाई या कवक से साथ ये रखता है। अगला क्वेश्चन है, यदि विद्युत घंटी को एक बेल जार के अंदर रखा गया हो जो हवा बंद है, यदि घंटी बज रही हो और वायु को धीरे धीरे एक निर्वात पंप की मदद से हटा दिया जाता है तो क्या होगा? हवा के स्तंभ, हवा स्तंभ के कंपन का आयाम घटता है। अगला क्वेश्चन, मिल्क ऑफ मैग्नेशिया का उपयोग इस रूप में किया जाता है, तो ये किस रूप में किया जाता है? किया जाता है अम्ल तत्वनाशक में। अगला क्वेश्चन है, भूकंप क्षेत्र में किस प्रकार की इमारतें अधिक सुरक्षा प्रदान करती हैं? तो कौन सी? भूकंप रोधी। जाहिर सी बात है भूकंप रोधी करेंगी ना, बहुमंजिला तो करेंगी नहीं, वो तो गिर ही जाएंगी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन है? तो कौन सा है? इन चारों ऑप्शन में से नमक प्राप्त करने के लिए समुद्र के पानी में का बाष्पीकरण, तो इसका सही आंसर है मीथेन का जलना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा टेस्टर संवेदनशील होता है? तो कौन सा होता है? एक टेस्टर जिसमें एक उच्च गुणबाट तापन तंतु का प्रयोग किया जाता है, इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका वजन सबसे अधिक है? परमाणु द्रव्यमान ए जी इक्वल टू एक सौ आठ, सी बराबर बारह कार्बन, यानी ए जी यानी सिल्वर, कार्बन और you sorry oxygen सोलह, नाइट्रोजन चौदह। इसमें सही आंसर है दस के ऊपर तेईस की घात रजत के दस के ऊपर तेईस परमाणु। अगला क्वेश्चन है, बर्फ की गलनांक को निर्धारित करने के लिए एक थर्मामीटर को बर्फ से आधे भरे हुए एक बीकर में डाल दिया जाता है और कमरे के तापमान पर रख दिया जाता है। किस थर्मामीटर रीडिंग को बर्फ की गलनांक के रूप में लिख लेना चाहिए? तो किस कैसे लिख लेना चाहिए? तो ये लिख लेना चाहिए जब एक विशेष तापमान पर थर्मामीटर के पारद का स्तर स्तर स्थिर रहता है। अगला क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है आज के पेपर का, भोजन तैयार करने के लिए हरे पौधे में से किसका उपयोग करते हैं? किसका उपयोग करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड, पानी, खनिजों और सूर्य का प्रकाश। तो दोस्तों ये तो रहा आज का पेपर। हम आपको कल मिलेंगे, कल अगली शिफ्ट के पेपर के साथ। और आप ये डेली वीडियो देखते जाइए क्योंकि हम डेली पेपर डालेंगे और इम्पोर्टेंट है, आपको देखना ज़रूरी होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, thank you.